अभिषेक, एल ए सी से जुड़े तमाम इलाकों के आपने दौरा किया और सरहद के उस तरफ चीनी सेना के चरित्र को बखूबी समझा भी। आज इन वीडियोस को देखने के बाद क्या लग रहा है आपको, हैरानी हो रही है अभिषेक?
देखिए, जो भी वीडियो आप देख रहे हैं इसमें सीधे तौर पर ये दिखाया जा रहा है कि चीन का प्रोपेगेंडा मशीनरी है और और हम लगातार देख रहे हैं कि चीन इसी को इसी को आगे बढ़ा रहा है। और बार बार कह रहा हूं, ये उसके जो डोमेस्टिक ऑडियंस हैं उनको एड्रेस करने के लिए एक पूरी की पूरी कवायद की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक, बने रहे आप हमारे साथ। और एल ए सी पर बातचीत की आड़ में चीन की धोखेबाजी नजर आई है। चौबीसों घंटे जंग की तैयारी में जुटा है चीन। चारों तरफ से घिरे चीन का लगातार युद्धाभ्यास जारी है। हमले के डर से चीनी सेना की वॉर प्रैक्टिस की कुछ और तस्वीरें सामने आई हैं। अगर युद्ध हुआ तो यह वीडियो हमारा जवाब है, यह कह रहा है ग्लोबल टाइम्स। अब यह भी पता करना पड़ेगा कि इस वीडियो में कितने सीन हॉलीवुड की फिल्मों से चुराए गए हैं। चीन ने हेनान प्रांत में दो ड्रिल किए हैं, जंगल और रेगिस्तान में ड्रिल का वीडियो जारी किया है। ये तस्वीरें आपके सामने हैं और इस प्रोपेगेंडा वीडियो को जारी कर ग्लोबल टाइम्स दरअसल यह बताने की कोशिश कर रहा है कि देखिए, युद्ध अगर होगा तो हमारी सेना कैसा पराक्रम दिखाएगी। लेकिन अभी हमने पर्दाफाश किया है कि किस तरह से इन प्रोपेगेंडा वीडियोस में हॉलीवुड की फिल्मों के सीन्स इंसर्ट किए जा रहे हैं। और आपको बता दें, सवालों में है चीन का की मिलिट्री एक्सरसाइज और यह पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा। चीनी आर्मी का युद्धाभ्यास दरअसल दिखावा है, ये एक्सपर्ट्स मान रहे हैं। वॉर ड्रिल से ताकत का अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है। पी एल ए एक गुब्बारा है जो कि एक्शन में जीरो है, ये एक्सपर्ट्स का मानना है। मीडिया के जरिए चीन का वॉर ड्रिल दरअसल एक प्रोपेगेंडा है और उस पर लगातार चीन के चेहरे पर जो नकाब पड़ा हुआ है वो लगातार अब उठता हुआ नजर आ रहा है और चीन की हवा निकलती हुई नजर आ रही है, क्योंकि इन प्रोपेगेंडा वीडियोस के जरिए चीन जो दिखाने की कोशिश कर रहा था उसका सच दुनिया के सामने आ गया है। और हमारे साथ मनीष झा हमारे सहयोगी मौजूद हैं। और मनीष, चीन की फितरत और चीन के चरित्र के बारे में क्या कहा जाए? शी जिनपिंग ने यू एन जी ए में जो कुछ कहा है वो मैं देख रहा था। वो कहते हैं कि किसी देश को दूसरे देश को, विशेष तौर पर छोटे देशों को धमकाने का अधिकार नहीं होना चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करना चाहिए, दादागिरी नहीं दिखानी चाहिए। मतलब वो सारे काम गिना डाले शी जिनपिंग ने जो चीन खुद कर रहा है।
बिल्कुल समीर, और सबसे दुखद बात यह है कि ये उस मौके पर हो रहा था जब पूरी दुनिया संयुक्त राष्ट्र की पचहत्तरवीं सालगिरह मना रही है, पचहत्तरवीं जयंती पर पूरे देश के, पूरी दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष अपने मैसेज दे रहे हैं, और तब चीन के राष्ट्रपति की तरफ से वो सब बातें कही गई जो उसके जिसके ठीक उलट चीन करता है।
हम्म
चाहे आप देखिए साउथ चाइना सी को लेकर जो इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल का फैसला था, जिस चीन के राष्ट्रपति कहते हैं कि हमें अंतर्राष्ट्रीय नियमों को मानना चाहिए, लेकिन फिलीपींस के संबंध में फैसले को चीन नहीं मानता है।
हम्म हम्म
दादागिरी नहीं करनी चाहिए, चीन वही करता है।
हाँ
छोटे देशों को चीन धमकाता है। और सबसे बढ़कर देखिए कोविड महामारी को जब वो कहते हैं कि दुनिया को इससे इसका सामना करना चाहिए, तो कोविड और कोरोना चीन की ही then है। तो इन तमाम विरोधाभासों के बीच मुझे लगता है कि आज की तारीख में चीन और धोखा, भ्रम, चालबाजी, ये सब एक दूसरे के परिचायक हो गए हैं। और ये वीडियो तो हम दिखा ही रहे हैं।
बिल्कुल,
आपको याद होगा कि राष्ट्रपति ट्रंप भी अक्सर कहते थे कि चीन के लोग रिसर्च स्टूडेंट बनकर आते हैं, यहाँ से टेक्नोलॉजी सीख कर जाते हैं और फिर वही प्रोडक्ट बना देते हैं और फिर दुनिया में बेचते हैं।
हाँ
तो चीन का ये पिछले दो दशक का जो सो कॉल्ड डेवलपमेंट है वो इसी नकल पर और इसी चोरी पर आधारित है।
हम्म।
क्या आप पर भी बरपा है जालसाजी का कहर? सपने टूटे आपके, न घर के न घाट के। देखिए लूट घर हर रात साढ़े नौ बजे। फिक्र आपकी।